ट्वेंटी फोर्टीन के पहले के दस साल में देश जिन्नीतियों पर चला था वो वाकरी देश को कंगाली की रहा पर लेके जा रही थी इस बारे में संसत के इसी सेटन में हमने भारत की आर्थिक स्रिति को लेकर एक वाइट पीपर भी रखा है आज उसकी चर्शा भी चल रही है और मुझे मैं आज जब इसना बड़ा ओडियन्स है तो अपने मन की बात भी बता देता हूँ यह वाइट पेपर में जो आर्ट लाया हूँ ना वो मैं 2014 में ला सकता था राजनीतिक स्वार्थ अगर मुझे साधना होता तो वो आंकड़े मैं दस साल पहले देश के सामने रख देता लेकिन 2014 में जो चीज़े जब मेरे सामने आई मैं चौंक गया था अर्थ ववस्ता हर प्रकार से भहुत गंबीर स्थिती में थी गोटाले और पॉलिसी पारालिस्क को लेकर पहले ही दुनिया भर के निवेशकों में गोड नेरा सा व्यापी थी अगर मैं चीज़ों को उसमें खोल देता जरा भी एक नया गलत सिग्लल जाता तो शायद देश का विश्वास तूट जाता है लोग मानते हैं डूब गए अब नहीं बच सकते हैं जैसे कसी मरीश को पता चले ना कभी तुम्हें एक गंबीर भीमारी है तो आजा तो वही खतम हो जाते हैं देश का वही हाल हो जाता पॉलिटिकली मुझे वह सूट करता था वो सारी चीज़े भार लाना राजनीती तो मुझे कहती हैं वो करो लेकिन राश्टनीती मुझे वो नहीं करने देती और इसलिए मैंने राजनीती का राश्टा छोड़ा राश्टनीती का राश्टा चुना और पिछले दस साल में जब सारी स्थित्या मजबूत हुई है कोई भी हमला जिलने के हमारी ताकत बन चुकी है तो मुझे लगा देश के सामने सत्य मुझे बता देना चाहिए चीज़े खुल करके रख देनी चाहिए और इसलिए मैंने कल पार्लमेंट में भाइट पेपर पेश किया है उसको देखोगे तो पता चलेगा हम कहां थे और कितनी बुरी स्थितियों से निकल कर के आज हम यहां पहुंचे हैं